हेलो फ्रेंड्स आज हम देखेंगे Portal Frame Method. तो Portal Frame Method को सॉल्व करने के लिए आ, कुछ स्टेप्स हैं वो हम पहले देख लेते हैं वो स्टेप्स कौन कौन सी है। पहले स्टेप्स है आपकी step to solve the numerical उसमें पहला है एजम्पशन फिर हॉरिजॉन्टल शेयर और कॉलम शेयर निकालना रहेगा हमको फिर कॉलम मोमेंट निकालना रहेंगे हमको फिर बीम मोमेंट निकालना रहेंगे हमको then beam share निकालेंगे और फिर then axial force in column निकालेंगे। ठीक? तो एजम पहले स्टेप की बात करता हूँ मैं तो पहले एजम्पशन देखते हैं हम लोग। Point of contra flexure always occur at the centre of any span हम ये जानते हैं कि पॉइंट ऑफ कॉन्ट्रा फ्लेक्चर क्या होता है कि जैसे कोई एक बीम है तो उसके सेंटर पॉइंट पे ये पॉइंट लाई करेगा, जिसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्ट्रा फ्लेक्चर वो होता है जहाँ पॉजिटिव से नेगेटिव साइन ट्रांसफर होता है। Horizontal shear developed at interior column is double than the horizontal shear developed at the exterior column. इस इस एजम्पशन का मैं यूटिलाइजेशन में आगे बताऊँगा, पर आप ध्यान रख लीजिए कि horizontal shear develop at interior column वो, वो हो जाएगा डबल। तो पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर जस्ट मैंने बताया, it is a point on the bending moment diagram where bending moments change the sign from positive to the negative और नेगेटिव द पॉजिटिव। ठीक है, अब अपन आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद आ, फिर हमारा पॉइंट आता है, एक न्यूमेरिकल लिया है मैंने इसके लिए सॉल्व करने के लिए। मेरे पास एक पोर्टल है A B C D E F G H. I think ये पोर्टल आप लोगों को पता होगा what is portal. तो इसमें जो हमको बी पॉइंट पे एक लोड गिवन है, वो लोड है लोड है ट्वेंटी किलो न्यूटन का। ठीक, ट्वेंटी किलो न्यूटन का लोड लग रहा है। अब इसके बाद हमको निकालना रहेगा हॉरिजॉन्टल शेयर। तो हॉरिजॉन्टल शेयर क्या रहेगा हमको, उसके बाद हम हमारा एजम्पशन ध्यान रखना है कि उसके सेंटर पॉइंट पे पॉइंट ऑफ कॉन्ट्रा फ्लेक्चर बनता है हर एक मेंबर पे। तो जो कॉलम है उसे सेंटर पॉइंट पे बनाएँगे हम लोग, और जो बीम है उसे सेंटर पॉइंट पे बनाएँगे। तो पहला एजम्पशन तो यहाँ क्लियर हो गया कि जो सेंटर पॉइंट पे कॉन्ट्रा फ्लेक्चर मैंने बना लिया है। तो ए और बी के सेंटर पॉइंट पे बनाया, बी और सी डी पे बनाया है, डी और एफ पे बनाया है, एफ और एच पे बनाया है, ई और ई और एफ पे बनाया है, जी और एच पे बनाया है, सी और डी पे बनाया है। इन सब के सेंटर पॉइंट पे मैंने एक कॉन्ट्रा फ्लेक्चर पॉइंट बना लिया है। फिर स्टेप टू जो रहेगी उसमें मैंने जस्ट आपको बताया था कि इसके डबल रहता है शेयर। उस स्टेप टू ये बोलती है कि जो एक्सटर्नल कॉलम है हमारा उससे जो शेयर रहेगा वो डबल रहेगा टू the interior column. ठीक, अब हम जितने भी हमारे फोर्सेस है जो लग रहे हैं बिल्डिंग के अंदर उसको हम इक्वेट करेंगे हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को सबसे पहले। तो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस जो ये है twenty kilo newton is equal to जो टू पी आपका ये, एक टू पी आपका ये, और P P is this one वाला और ये पी आपका, तो two P plus P plus P, तो इससे हमारी वैल्यू आ जाएगी आएगी पी की। और पी को हम पी से हम वैल्यू फाइंड कर लेंगे हमारी टू पी की ऑल्सो ठीक है? फिर सेकंड स्टेप थर्ड स्टेप थी हमारी कॉलम मोमेंट निकालने की। तो कॉलम मोमेंट्स कैसे निकालेंगे हम लोग? Moment at top and bottom end of the exterior column ठीक है? मोमेंट कहाँ पर बोल रहा है ये? टॉप और बॉटम पार्ट के किसके? एक्सटीरियर कॉलम के। तो ये हो जाएगा एम ए बी और एम बी ए ठीक है? एज it is corner पे एक कॉर्नर ही हो गया आपका और एक कॉर्नर ही हो जाएगा आपका वापस से एम एच जी और एम जी एस ठीक है? दो कॉर्नर हो जाएँगे आपके। अब क्या बोला है? फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस ठीक है? अब मोमेंट में यहाँ पर ले रहा हूँ, इसका आधा कितना हुआ? आपको ये डिस्टेंस यहाँ गिवन है सिक्स मीटर की, ठीक है? कॉलम की डिस्टेंस गिवन है सिक्स मीटर की, और स्पान टू स्पान डिस्टेंस हमको गिवन है फोर मीटर की। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में हमको कॉलम जो दे रखा है वो सिक्स मीटर का दे रखा है और स्पान टू स्पान डिस्टेंस हमको दे रखी है फोर मीटर की। तो आ, मैं अब इसका कॉलम का हाफ़ करूँगा फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो क्या हुआ? Force into perpendicular distance by two L by two इसको बोलूँगा। तो उससे हमारी वैल्यू आ गई टेन किलो न्यूटन मीटर की। यह हमारा मोमेंट आ गया, कहाँ पर आ गया? मोमेंट आ गया एम ए बी पे एम बी ए पे एम एच जी पे और एक जी एम जी एच पे। ऐसे ही अब इंटीरियर कॉलम की बात करूँगा तो इंटीरियर कॉलम कौन सा होगा हमारे? M D C M C D M E F M E F F E ठीक है? तो इंटीरियर कॉलम में फोर्स लग रहा है टू पी लग रहा है two P by six by two करूँगा तो मेरी वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी किलो न्यूटन पर ट्वेंटी किलो न्यूटन मीटर ओके इसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप आगे बढ़ते जो स्टेप है हमारी step number four step number four में आ, आ, सबसे पहले हम बीम मोमेंट निकालेंगे। तो बीम मोमेंट्स हमारे पास हमें ये एक हमारा जो फ्रेम था ये जो फ्रेम है जैसे ये फ्रेम है ये कॉर्नर वाला पार्ट है हमारे फ्रेम का। तो इस फ्रेम के एम ए भी हमको पता है एम एच जी हमको पता है। तो जॉइंट बीम के लिए सबसे पहले हम जॉइंट लेंगे बी सबसे पहले जॉइंट लिया हमने बी और कॉर्नर जॉइंट लेंगे एच तो एम बी और एम एम बी हमको पता है और एम बी डी हमको उससे पता लग जाएगा। जैसे जो गिवन क्वेश्चन के हिसाब से। देखिए जैसे ये जैसे ये एम बी डी हो गया एम डी भी पता लग जाएगा, ऐसे ही एम एच जी और एच एफ़ हमको पता लग जाएगा। ठीक जॉइंट जिस हिसाब से मैं लूँगा उस हिसाब से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग बात करते हैं इंटीरियर कॉलम की। इंटीरियर कॉलम के अंदर एमडीसी जो है हमारा एमडीसी बना हुआ है एमडीबी और एमडीएफ से। एमडीसी किससे बना हुआ है? एमडीसी और एमडीएफ से। अब इंटीरियर कॉलम एक बार देखें हम लोग तो इंटीरियर कॉलम कैसे बना हुआ है? ये देखिए इंटीरियर कॉलम वापस से बताता हूँ मैं आपको। इंटीरियर कॉलम बना हुआ आपका एमडीसी और एमडीएफ से और एमडीबी से, ठीक है? ऐसे एफ़ वाला बना हुआ है एफडी से एफ़ ई से और एफ़ एच से, ठीक है? ये पार्ट ये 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 जॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा कि जॉइंट्स कैसे क्या बने हुए।
ठीक, जो मैंने बताया है आपको, वैसे मैंने M D C plus is equals to M D B plus M D F twenty plus ten twenty हमारा ऊपर से यहाँ आ गया है और एम डी बी हमारा टेन था तो इससे हमारी डी एफ की वैल्यू आ जाएगी। डी एफ निकालने के बाद हम ज्वाइंट लेंगे एफ वाला ज्वाइंट लिया हमने। एफ ज्वाइंट पे लेने के बाद <clears throat> as it is हमने उसको जो ये पॉइंट था एफ का हमने वो लिया है, दो पार्ट उसके तो उससे हमारे पास वैल्यू आ गई एम एम एफ एच की वैल्यू आ गई उससे हमारे पास, ठीक है। अब इसके बाद मैं निकालूँगा बीम शेयर अभी मैंने निकाला था बीम मोमेंट अब मैं निकालूँगा बीम शेयर अब बीम शेयर में क्या रहेगा आपका? बीम शेयर होगा फॉर स्पान बीडी अब मैं पूरे एक स्पान की बात करूँगा, इस वाले स्पान की बात करूँगा किसकी? तो हमारे पास मोमेंट ऑलरेडी यहाँ पर आ गया है। जो आया मोमेंट हमारा मोमेंट कितना आया? बीडी का आया टेन तो ये मैंने टेन ले लिया है। और फोर्स ये यहाँ पर V one V one force लग रहा है। V one V two V three तो मैं we one पे लूँगा V one V one into H by two मतलब ये डिस्टेंस का हाफ़ एल बाई टू कर लूँगा उसको मैं बोलूँगा। तो ये हो गया we one into ये फॉर्मूला बनेगा आपका V one into L by two ठीक है? ये फॉर्मूला ध्यान रखिएगा, ऐसे ही हम आगे की स्टेप करेंगे आगे। तो ये बी डी करा, फिर स्पान हम लेंगे, अगला नेक्स्ट स्पान जो है हमारा। नेक्स्ट स्पान है आपका डी एफ़ डी एफ़ की वैल्यू हमको पता थी तो उससे फाइव आ गया। फिर हमको वैल्यू लेंगे हम एफ़ एच की, वो हमको एफ़ एच की वैल्यू पता है, उससे हमारा वी थ्री आ गया फाइव अब लास्ट जो इसकी स्टेप थी एक्सियल फोर्स इन कॉलम तो टोटल एक्सियल फोर्स कितना हो गया? Five plus five plus five fifteen kilometre हमारा एक्सियल फोर्स आ गया। अब इसके बाद बड़ ऑब्वियस ये आपने मैकेनिक्स में पढ़ा होगा बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो रहता है। अब मैं बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाऊँगा। सबसे पहले आप ये फ्रेम बनाइएगा, ऐसी फ्रेम बना लीजिएगा एक बार। फ्रेम बनाने के बाद जितना भी लोड लग रहा है एम ए बी पे एम बी ए पे एम डी सी पे एम तो इस तरह से आप इसको करेंगे और ये वैल्यूज़ लिखेंगे और ये हमारा Portal Frame Method सॉल्व हो जाएगा। I think इस मेथड से आप सॉल्व करेंगे तो इसमें आप मल्टीपल फ्रेम्स भी ले सकते हैं, जितनी भी आप फ्रेम्स लेना चाहे। अब आप इस इस क्वेश्चन को रिफर करके आगे चलेंगे तो I think आपको सॉल्व करने में ईजी रहेगा। Okay thank you.